नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Engineersgroup में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे GATE की। जैसे कि आप लोगों को पता है, GATE की exam date की NOTIFICATION पहले ही आ चुकी है। आज 7 अगस्त 2020 को एक और नई NOTIFICATION आई है। इन NOTIFICATION में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बताया गया है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो वो कौन-कौन से पॉइंट हैं, तो सबसे पहले इसमें जो बात किया गया है वो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, जो वो डेट्स एग्जाम के जो फॉर्म फिलअप होंगे वो कब से स्टार्ट होंगे, लास्ट डेट कब होंगी, एडमिट कार्ड कब आएंगे, और जो Examination की डेट होंगी वो क्या होंगी, और जो आप फॉर्म में करेक्शन कर सकते हैं वो डेट क्या होंगी, इन सब चीज़ों के बारे में बताया गया है। उसके बाद जो है एप्लीकेशन फ़ी कितनी होगी इनके बारे में बताया गया है। उसके बाद जो है Examination की पैटर्न क्या होगी, कुछ चेंजेस किए गए हैं Examination के पैटर्न में, कुछ जो कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट हैं वो क्या होंगी, और जो इसमें जो है कुछ सिलेबस जो है थोड़ी बहुत चेंजेस की गई होंगी तो वो क्या होंगी। तो आज हम इस वीडियो में जो है हर एक पॉइंट के बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे, तो बने रहिएगा वीडियो के शुरू से लास्ट तक, ताकि हर वो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि आप तक ये NOTIFICATION पहुंच पाए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का। तो इससे पहले जो होता था कि जब आप फाइनल ईयर में होते थे तो ही आप इस फॉर्म को फिल कर सकते थे, बट इस साल जो कुछ जो नया चेंजेस हैं वो है कि आप थर्ड ईयर में है, जो थर्ड ईयर के जो स्टूडेंट है वो भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, एग्जाम दे सकते हैं, जो कि अच्छी चीज़ है। सेकेंड पॉइंट जो है कि कुछ कॉम्बिनेशन ऑफ जो सब्जेक्ट थे, कुछ कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट जो थे उनको जो आपको चूज करना था। पहले क्या होता था कि आप किसी एक ही चीज़ से आप फॉर्म फिलअप कर सकते थे, अब जो है कुछ कॉम्बिनेशन ऑफ, यानी कि अब जो है आप दो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, तो वो क्या कॉम्बिनेशन है उनके बारे में हम बातें कर रहे हैं, ठीक है। तो अब बात करते हैं Civilengineering की। तो Civilengineering से यदि आप हैं तो Civilengineering के साथ साथ आप जो है agriculture and planning and environmental science engineering का आप जो है फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, यानी कि आप एक साथ जो है दो फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। दोनों का एग्जाम जो होगा अलग-अलग डेट में होगा, इसके लिए आपको ज़्यादा सोचना नहीं है कि एक ही डेट में एग्जाम हो जाएंगे तो क्या करेंगे। उसी तरीके से जो आप कंप्यूटर साइंस वाले जो बच्चे हैं, कंप्यूटर साइंस वाले या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जो बच्चे हैं, वो कंप्यूटर साइंस और आईटी के अलावे जो फॉर्म भर सकते हैं वो है मैथमेटिक्स का, वो है मैथमेटिक्स का भी फॉर्म भर सकते हैं, GATE का एग्जाम दे सकते हैं। तीसरा जो है इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स के जो बच्चे हैं वो जो है इंस्ट्रूमेंटेशन और फिजिक्स, इनसे भी वो GATE का फॉर्म भर सकते हैं, एग्जाम दे सकते हैं। इलेक्ट्रिकल के बच्चे जो हैं वो इंस्ट्रूमेंटेशन से फॉर्म भर सकते हैं और GATE का एग्जाम दे सकते हैं। जो इंस्ट्रूमेंटेशन के बच्चे हैं वो जो है EC, डबल ई और फिजिक्स, ये तीनों से वो फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और एग्जाम दे सकते हैं। उसी तरीके से जो मैकेनिकल के बच्चे हैं वो मैकेनिकल के अलावे जो है इंजीनियरिंग साइंस जो होते हैं उनका भी फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो ये थी कॉम्बिनेशन ऑफ सब्जेक्ट, जो कौन-कौन से ब्रांच के बच्चे अपने ब्रांच के अलावे और जो कॉम्बिनेशन दिए गए हैं इस साल, जो नया चीज़ जो है एड ऑन किया गया है, वो कौन से ब्रांच से फॉर्म फिलअप कर सकते थे उनके बारे में मैंने बताया कि जो ये जो कौन-कौन से ब्रांच के बच्चे किन-किन कॉम्बिनेशन के साथ जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं।
अब हम बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की, जो कि रिलेटेड है GATE 2021 से। जो आपका जो फॉर्म फिलअप होगा, जो स्टार्ट होगा, जो आपका जो पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा फॉर्म फिलअप करने के लिए, वो स्टार्टिंग डेट है आपका 14 सितंबर 2020। जी हाँ, 14 सितंबर 2020 से आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और जो लास्ट डेट है, लास्ट डेट है फॉर्म फिलअप करने का विदाउट लेट फाइन, जो रेगुलर बेसिस पे होते हैं, वो है 30 सितंबर 2020 तक। 30 सितंबर 2020 तक जो है आप बिना किसी फाइन के, बिना किसी एक्स्ट्रा चार्जेस के आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग डेट जो है वो है 14 सितंबर 2020 से लेके 30 सितंबर 2020 तक आप बिना किसी फाइन के, बिना किसी एक्स्ट्रा चार्जेस के आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। उसके अलावे आप 1 अक्टूबर से लेके 7 अक्टूबर 2020 तक जो है लेट फाइन के साथ आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। लेट फाइन जो होते हैं वो 500 जो है एक्स्ट्रा लगते हैं, उसके साथ आप 1 अक्टूबर से लेकर 7 अक्टूबर के बीच में आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद जो आपको कुछ चेंजेस वगैरह करने हैं, जो कैटेगरी वगैरह होते हैं, Examination सिटी जो है उनको यदि आप चेंज करना चाहते हैं तो वो आप 13 नवंबर 2020 तक इसको चेंज कर सकते हैं। 13 नवंबर 2020 तक आप जो Examination सिटी कैटेगरी है उनको आप लोग जो है चेंज कर सकते हैं। एडमिट कार्ड जो अवेलेबल होगा वो हो जाएगा आपको 8 जनवरी 2021। 8 जनवरी 2021 से आप जो है वेबसाइट पे जाके जो है इसको आप प्रिंट करा सकते हैं। GATE की जो Examination डेट है वो जो है GATE की Examination डेट जो है वो है आपको 5, 6, 7, 12, 13, 14 फरवरी 2021। जी हाँ, GATE जो, GATE की जो एग्जाम, एग्जाम होती है वो दो शिफ्ट में होती है। फर्स्ट शिफ्ट जो होती है वो 9 से 12, फोर नून, फोर नून वाले होते हैं 9 से 12 के बीच में। सेकेंड शिफ्ट जो है वो है 3 से 6 के बीच में। जो आफ्टरनून वाला सेशन होता है वो 3 से 6 के बीच में होता है। ये डेट जो है अभी टेंटेटिव है, हो सकता है इस डेट में एग्जाम चेंज भी हो सकते हैं। पहले जो होता था GATE की एग्जाम जो होती है 4 दिन की होती थी, लेकिन इस बार जो है वो जो है 6 दिन की है। पहले जो है सैटरडे संडे ही एग्जाम होती थी, इस बार फ्राइडे को भी एग्जाम होंगे। तो इस बार जो है फर्स्ट वीक में जो है फिफ्थ, सिक्स्थ एंड सेवेंथ फरवरी को एग्जाम होंगे। सेकेंड जो है वीक है उसमें जो है आपको 12, 13 और 14 फरवरी को एग्जाम होंगे। और जो announcement होगा रिजल्ट का वो आपको 22 मार्च 2021 को हो जाएगा। जो announcement होगा रिजल्ट का वो 22 मार्च 2021 को होगा, जो आप ऑनलाइन जो है पोर्टल पे जाके चेक कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं Examination फ़ी की। जो GATE 2021 में जो एप्लीकेशन फ़ी होगी वो कितनी लगेंगी, किस स्टूडेंट की जो फ़ी है कितना, कितना पे करना पड़ेगा, उन चीज़ों के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं जो फीमेल कैंडिडेट है, फीमेल, फीमेल कैंडिडेट पर पेपर जो है सात सौ पचास रुपये जो है 14 सितंबर से लेके यदि 30 सितंबर के बीच में फॉर्म फिलअप करते तो उनको सात सौ पचास रुपये पे करने होंगे। जब वो 1 अक्टूबर से लेके 7 अक्टूबर के बीच में जब फॉर्म फिलअप करेंगे तो उनको बारह सौ पचास रुपये पे करने होंगे, क्योंकि पाँच सौ रुपये लेट फाइन के साथ उनको पे करना होगा। जो एस सी एस टी या फिर पी डब्ल्यू डी कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं उनको पर पेपर जो है सात सौ पचास रुपये पे करने होंगे चौदह सितंबर से लेकर बीस सितंबर के बीच में। यदि वो एक अक्टूबर से दो सात अक्टूबर 2020 के बीच में फॉर्म फिलअप करते हैं तो उनको बारह सौ पचास रुपये पे करने होंगे।
इनके अलावे और जितने सारे कैंडिडेट हैं उनको पंद्रह सौ रुपये पर पेपर चौदह सितंबर से लेकर तीस सितंबर के बीच में फॉर्म फिलअप करते हैं तो, और जब वो सात एक अक्टूबर से लेकर सात अक्टूबर के बीच में फॉर्म फिलअप करते हैं तो उनको दो हज़ार रुपये पे करने होंगे। तो ये थी कुछ फी के बारे में जानकारी कि किन कैंडिडेट को कितना फी पे करनी होगी। अब हम लास्ट में बात करेंगे जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ थी इस NOTIFICATION की, उसके बारे में, वो है पैटर्न ऑफ Examination। इस बार जो है पैटर्न ऑफ Examination में कुछ चेंजेस हुए हैं, वो क्या चेंजेस हुए हैं हम डिस्कशन करेंगे डिटेल में। तो देखिए, जो पैटर्न ऑफ Examination होती है GATE की, वो होती है सीबीटी मोड में, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होती है, जो कि ऑनलाइन के ऑनलाइन माध्यम से होते हैं, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होते हैं। तो Examination मोड जो होते हैं सीबीटी होते हैं। ड्यूरेशन जो होता है एग्जाम का वो होता है थ्री आवर, यानी कि टोटल एक सौ अस्सी मिनट आपको मिलेंगे। सेक्शन, जो सेक्शन होते हैं वो होते हैं दो सेक्शन। एक पहला सेक्शन जो होता है जीए, यानी कि general aptitude plus candidate selected subject, जो भी आप जिस सब्जेक्ट को सेलेक्ट किए होंगे फॉर्म भरते टाइम उस सब्जेक्ट से आपको क्वेश्चंस आएंगे। तो पहला जो सेक्शन हो जाता है वो हो जाता है जनरल एप्टीट्यूड का, और जो सेकंड सेक्शन हो जाते हैं वो हो जाते हैं आपको जिस भी सब्जेक्ट से आप फॉर्म फिलअप किए। फॉर एग्जाम्पल यदि आप कंप्यूटर साइंस से किए हैं तो कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। यदि आप सिविल या मैकेनिकल जिस भी ब्रांच से आप फॉर्म फिलअप किए होंगे, मैथमेटिक्स या जिस से जिस भी सब्जेक्ट से किए होंगे उस सब्जेक्ट से आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद जो हमारे पास जो होता है number of question, number of question कितने होते हैं, तो इसमें जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस होते हैं, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं आपको 65 क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें जो 10 क्वेश्चंस होते हैं वो जीए का होता है, यानी कि जनरल एप्टीट्यूड का होता है, और 55 जो 55 क्वेश्चन जो होते हैं वो आपको सब्जेक्ट से रिलेटेड होते हैं, आपको ब्रांच से रिलेटेड होते हैं, जिस, जिस सब्जेक्ट से आप फॉर्म फिलअप किए होंगे। उसके बाद हम बात कर लेते हैं कि जो क्वेश्चन का जो मार्किंग सिस्टम होता है वो क्या होता है। ठीक है, जितने सारे क्वेश्चन होते हैं वो दो या तो एक मार्क्स के होंगे या तो फिर दो मार्क्स के होंगे। ठीक है, अब उसके बाद हम बात कर लेते हैं टाइप ऑफ क्वेश्चन, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इनमें कुछ चेंजेस हुए हैं। पहले जो पैटर्न था अभी से पहले वो था दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते थे। पहला एमसीक्यू यानी कि multiple choice questions. Second type का जो क्वेश्चंस पूछे जाते थे वो पूछे जाते थे एनएटी यानी कि न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चन। अब एक एक करके इनके बारे में हम डिटेल डिस्कशन करेंगे कि किस जो होते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस क्या होते हैं, एमएसक्यू क्या होते हैं, जो नया एड ऑन किया गया है यानी कि मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन ये ऐड किया गया है, ये क्या होते हैं, और न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चंस क्या होते हैं। तो बने रहिए। जो इस बार जो है वो कुछ जो है चेंजेस किए हैं वो है, पहला जो हम बात करते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का। तो multiple choice question MCQ, multiple choice question carrying 1 और 2 marks each in all the paper and section. These question are objective in nature and each will have choice of 4 answer, out of which only one choice is correct. Negative marking for wrong answer chosen in a multiple choice question. There will be negative marking for 1 mark multiple choice question, 1 by 3 mark will deducted for a wrong answer. Likewise, for 2 mark question, 2 by 3 marks will deducted for a wrong answer. Second जो है आपका multiple select question, Multiple select question carrying 1 or 2 marks each in all the papers and sections. These questions are objective in nature and each will have choice of 4 answer, out of which one or more than one choice are correct. There is no negative marking for a wrong answer in multiple select questions. However, there is no partial credit for choosing partial correct combination of choice or any single wrong question. Third type जो है वो है NAT, यानी कि numerical answer type. Numerical answer type question carrying 1 or 2 marks each in most of the papers and section. For this question, the answer is signed real number, which needs to be entered by the candidate using the virtual numeric keypad on the monitor. No choice will be shown for this type of questions. There is no negative marking for a wrong answer in numerical answer type questions. Also, there is no partial credit in numerical answer type questions. तो ये कुछ जो थे इनके बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन, यानी कि आपको यदि समराइज करके बताऊं तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो होते थे वो जो है या तो एक मार्क्स के क्वेश्चन होंगे या तो दो मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, दोनों का कॉम्बिनेशन होगा। एक मार्क्स के भी हो सक होंगे और दो मार्क्स, कुछ क्वेश्चन जो है एक नंबर के होंगे, कुछ क्वेश्चन जो है दो नंबर के होंगे, ठीक है। तो जो एक मार्क्स वाले क्वेश्चन होते हैं उनमें जो आपके पास मतलब जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं उसमें सबसे पहली बात है कि चार ऑप्शन होंगे आपको, चार ऑप्शन में से एक ही कोई करेक्ट आंसर होगा, एक ही कोई सही ऑप्शन होगा, तो उसको आपको टिक करना है, ठीक है। यदि आप जो है रॉन्ग आंसर को चूज करते हैं तो कुछ निगेटिव मार्किंग का भी सिस्टम है। वो निगेटिव मार्किंग ये होता है कि यदि आप एक नंबर वाले क्वेश्चन का जो ऑप्शन है वो गलत चूज करते हैं तो आपको वन बाई थर्ड जो है वो डिडक्ट हो जाएगा, वन बाई थर्ड जो है निगेटिव मार्किंग होंगे। और जो आप दो नंबर वाले करेंगे, दो नंबर वाले क्वेश्चन का जो रॉन्ग आंसर को चूज करेंगे तो उसमें टू बाई थर्ड जो है वो आपको निगेटिव मार्किंग होंगे। सेकेंड जो है आपका मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चंस, इसमें जो है आपको चार ऑप्शन इसमें भी मिलेंगे। इसमें क्या है कि एक से ज्यादा ऑप्शन जो है करेक्ट हो सकते हैं, मोर देन वन ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। इसमें जो है निगेटिव मार्किंग का सिस्टम जो है नहीं है, इसमें निगेटिव जो है निगेटिव मार्किंग नहीं होंगे। इसमें भी है क्वेश्चन जो है वो दो टाइप के आएंगे, कुछ क्वेश्चन एक मार्क्स के होंगे, कुछ क्वेश्चन जो है दो मार्क्स के होंगे। तीसरा टाइप का जो न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं इसमें जो है आपको कोई ऑप्शन नहीं दिया जाएगा, कोई ऑप्शन आपको चूज करने के लिए नहीं मिलेगा। इसमें जो है आपको जो है न्यूमेरिकल टाइप के क्वेश्चंस होंगे उसको आपको सॉल्व करना होगा। जो भी आंसर आएंगे, जो क्वेश्चन में मेंशन होंगे कि आपको जो है थ्री डेसिमल तक जो है वो राउंड ऑफ करके लेना है, तो उसमें जो भी आपको मेंशन होंगे क्वेश्चन में आपको वो रियल नंबर में आपको जो है वो, वो जो आंसर है आपको न्यूमेरिकल जो कीपैड होते हैं, वर्चुअल न्यूमेरिक कीपैड जो होते हैं जो अवेलेबल होते हैं मोनिटर के ऊपर, उसके हेल्प से आपको वो फिल चूज करने होंगे, आपको वो आंसर जो है वो फिल करने होंगे। ये इस टाइप के जो क्वेश्चन है न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चन, इसमें भी आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जिनके बारे में आपको बताया। आगे जो वीडियो आएंगे उसके उसमें जो है हम कुछ सिलेबस जो क्या-क्या चेंजेस हैं उनके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो I hope आज का जो वीडियो है आपके लिए जो है यूजफुल रहा होगा।
यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपके पास हर एक NOTIFICATION पहुंच पाए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much.